कोयला खदानों की नीलामी प्रक्रिया शुरू करने के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत आत्मनिर्भर बनने बनने के मार्ग पर चल रहा है। आज जिन चीज़ों का हम आयात कर रहे हैं, उन्हीं चीज़ों का भविष्य में हम निर्यात करेंगे। ये आपदा को अवसर में बदलने का वक्त है। इससे लाखों युवकों को रोजगार मिलेगा। इस सेक्टर में भी रोजगार के काफ़ी अवसर हैं और हम दुनिया के सबसे बड़े कोयला निर्यातक बन सकते हैं। सुनते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी क्या बोल रहे हैं।
आत्मनिर्भर भारत यानी भारत इंपोर्ट पर अपनी निर्भरता कम करेगा। आत्मनिर्भर भारत यानी भारत इंपोर्ट पर खर्च होने वाली लाखों करोड़ों रुपयों की विदेशी मुद्रा बचाएगा और देश के गरीबों के कल्याण के लिए काम में लाएगा। आज एनर्जी सेक्टर में भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए, सेल्फ रिलायंट बनाने के लिए एक बहुत बड़ा कदम उठाया जा रहा है। ये कार्यक्रम सिर्फ कोल माइनिंग से जुड़े एक सेक्टर से जुड़े रिफॉर्म्स को जमीन पर उतारने का ही है, ऐसा नहीं है, बल्कि ये 130 करोड़ एस्पिरेशंस को रियलाइज करने का कमिटमेंट है। आज हम सिर्फ कॉमर्शियल कोल माइनिंग के लिए ऑक्शन ही लॉन्च नहीं कर रहे हैं, बल्कि कोल सेक्टर को दशकों के लॉकडाउन से भी बाहर निकाल रहे हैं। ये बात मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ आप सबके पर भरोसा होने के लिए कह रहा हूं। ये आप पर मेरा जो भरोसा है उसके लिए मैं कह रहा हूं कि आज हम जो इंपोर्ट करते हैं, कल को उसी के सबसे बड़े एक्सपोर्टर बनेंगे।
तो आपने सुना प्रधानमंत्री को। प्रधानमंत्री भी अर्थशास्त्र की भाषा बहुत गहराई से समझते हुए बोल रहे थे। जाहिर सी बात है कि जो चीज़ें हम आयात करते हैं वो इसलिए करते हैं कि उतना प्रोडक्शन हम नहीं कर पाते।